हेलो फ्रेंड्स, हम लोगों ने बात की थी पिछले वीडियो में कि कुछ इस तरह के क्वेश्चंस पे आते हैं जिसमें हम लोग को GST किस तरह से लग रहा है उसको देखना होता है। और मैंने बोला था कि आप लोग डेफिनेटली ट्राई करेगा, जिन लोगों ने ट्राई किया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया है वो एक बार इस एग्जाम्पल को साथ में करेंगे तो उनके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि बिहार की एक सुमन है जो बिहार में रह रही है, उन्होंने पुस्तकों में रोजना बचा प्रविष्टियां उनके लिए देनी है और सीजीएसटी नौ परसेंट पर है और एसजीएसटी यानी कि जो राज्य का कर है वो कितना है, नौ परसेंट पर है। झारखंड से यहाँ पर मई की जगह से होगा तीन लाख पचास हजार का सामान खरीदा। अच्छा, दूसरा क्या है, उत्तर प्रदेश में दो लाख रुपए का माल बेचा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि बिहार के रहने वाली हैं और झारखंड से सामान खरीद रहे हैं, इसका मतलब किसी दूसरे राज्य से खरीद रही हैं, तो यहाँ पर आईजीएसटी लगेगा। क्या लगेगा, आईजीएसटी। ठीक है, और ऐसे जब उत्तर प्रदेश में सामान बेचा तो यहाँ पर भी आईजीएसटी लगेगा, लेकिन दोनों में एक अंतर है। जब खुद से सामान खरीद रही है तो आपको पता है कि GST जो है वो डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो जो अंत में सामान खरीद रहा होता है वो पे करता है। इसलिए जब हम लोग यहाँ पर हम लोग लगाएंगे तो इसको हम लोग बोलते हैं इनपुट। ठीक है, जब आप खरीद रहे हो, सुमन जी ने खरीदा तो सुमन जी ने ही टैक्स पे कर दिया, तो उन्होंने इनपुट कर दिया ऑलरेडी। और जब किसी को बेचा तो उससे जो पैसे मिले उसमें साथ में टैक्स का पैसा भी इंक्लूडेड है, तो उसको हम लोग लिखते हैं आउटपुट, ये बाहर देना है। तो अगर कुल, कुल मिलाकर के आउटपुट ज्यादा है और इनपुट कम है, इसका मतलब हमारे पास जो बकाया बचेगा वो हमें पे करना होगा। और अगर इनपुट ज्यादा हो गया, आपने पहले से ही ज्यादा पे कर दिया, आपको उतना नहीं मिला, इसका मतलब आप ऑलरेडी ज्यादा पैसे दे चुके हो, तो आपका जो, आपको वो पैसे बाद में टैक्स क्रेडिट की तरह से मिलेंगे। ठीक है, तो इन्हीं सारी एंट्रीज को देखते हुए चलेंगे। पहले जो दो, दो डिफरेंसेस थे क्या थे, एक तो आईजीएसटी सीजीएसटी का ध्यान रखना है और दूसरा इनपुट है या फिर आउटपुट है, फिर उनको कैसे कैसे ट्रीट करते हैं उसको भी हम लोग देख लेंगे। अगला पॉइंट क्या है इसमें, बिहार में ही चार लाख रुपए का माल बेचा। अब ये बिहार में ही बेचा है तो इसमें क्या लगेगा, नौ परसेंट का सीजीएसटी और नौ परसेंट का आईजीएसटी, एसजीएसटी, सॉरी आईजीएसटी मैंने बोल दिया, नौ परसेंट सीजीएसटी और नौ परसेंट एसजीएसटी, क्योंकि बिहार का बिहार में ही है। फिर तीस हजार रुपए का बीमा प्रीमियम का भुगतान किया। अब यहाँ पर क्लियर नहीं दे रखा है, लेकिन अपने ही स्टेट में आप कर रहे हो तो नॉर्मली ऐसा होता है कि किसी भी कंजम्पशन बेस्ड वाला भी एंगल देखा जाता है, तो अगर किसी भी स्टेट में आप रह रहे हो और वहीं का वहीं पर यूज कर रहे हो तो बीमा वहीं पर उन्होंने किसी को दिया होगा, कंपनी का उससे फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी सीजीएसटी और एसजीएसटी में ही हम लोग देखेंगे, कुछ और होगा तो हम लोग देख लेंगे उसको। ठीक है, कार्यालय के लिए पचास सौ रुपए का फर्नीचर खरीदा, ये तो निश्चित रूप से बिहार में है तो बिहार में आपने फर्नीचर खरीदा, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी।
ठीक, अच्छा, तो हम लोगों ने क्या देखा है कि शुरू के दो एंट्रीज में आईजीएसटी लग रहा है क्योंकि बाहर के प्रदेशों में हो रहा है, बाद के तीनों में क्या हो रहा है, सीजीएसटी और एसजीएसटी लग रहा है। लेकिन उसमें माल बेचा है तो सोचिए क्या हो रहा होगा, आपको पैसे मिले होंगे तो ये आउटपुट में चला जाएगा। ठीक है, जब सीजीएसटी और एसजीएसटी की बात करेंगे, भुगतान किया तो ये क्या हो जाएगा, इनपुट हो जाएगा। और यहाँ पर ये फर्नीचर खरीदा तो ये भी आपका इनपुट हो जाएगा जो टैक्स वाला पार्ट है। ठीक, तो इनपुट कहाँ कहाँ पर होगा, देखिए यहाँ पर आपने माल खरीदा है तो यहाँ पर भी इनपुट है, यानी कि तीन जगह इनपुट हो रहा है और इसमें दूसरी और तीसरी एंट्री में आउटपुट में जाएगा। ठीक, अच्छा इतना समझ लिया। अब आराम से, अब तो वही जर्नल जैसा हम लोगों ने बनाया था उसी तरह से बनाना है। तो पहला क्या था, खरीदा था आपने तीन लाख पचास हजार रुपए का, तो जो आपका क्रय खाता उसको आपने डेबिट कर दिया। ठीक, अब मैं डेबिट और नाम दोनों में ही बताता रहूँगा इसको। और ऐसे ही क्या हुआ, आपने इस पर टैक्स पे किया, तो जब टैक्स पे किया तो क्या है, इनपुट था, तो यहाँ पर आंतरिक जो लिखा हुआ है वो एक्चुअली इनपुट के लिए, किसके लिए, इनपुट। इसकी जगह आप कर दोगे इनपुट, जब इंग्लिश में लिखेंगे तो लिखेंगे इनपुट आईजीएसटी अकाउंट, और ये भी हो जाएगा आपका डेबिट। ठीक है, तो नाम जो लिखा हुआ उसकी जगह आ जाएगा डेबिट। और ये कितने का हो जाएगा, ये आप कैलकुलेट कर लोगे तो तीन लाख पचास हजार है, इसका आप अठारह परसेंट निकालोगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, फिर आ जाएगा जीरो जीरो, फिर अठारह पंचे नब्बे और नौ, अठारह तीन चौबीस, तो चौवन और नौ तिरसठ, तो तिरसठ हजार रुपये आ गया। ये भी आपने क्या कर दिया, क्योंकि एक्सपेंस की तरह है तो आपने उसको पे किया, वो डेबिट हो जाएगा। एक्सपेंस बढ़ता है तो आप क्या कर देते हो, उसको डेबिट करते हो, तो यहाँ पर एक्सपेंस की तरह ही है। अच्छा, और टोटल जो आपको पे करना पड़ा वो क्या हो जाएगा, बैंक से आपने पे कर दिया, तो अब बैंक से जो पे कर रहे हो तो बैंक तो क्रेडिट कर दोगे, तो कितने से करोगे, दोनों को मिला करके करोगे, तो चार लाख तेरह हजार दोनों को आपने जोड़ दिया, चार लाख तेरह हजार आ गया। ठीक है, अभी आपको क्या ध्यान क्या रखना है कि आईजीएसटी में आपका इनपुट कितना हो चुका है, तिरसठ हजार, ये चीज इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा दो तरह से काम हो रहा है, एक तो आप पहले ये एंट्री करते नहीं थे, आईजीएसटी और सीजीएसटी और एसजीएसटी की वजह से ही कर रहे हो, साथ में इसको हम लोग बाद में ट्रीट भी करेंगे। ठीक है, आगे क्या हुआ, बैंक खाते का, अब क्या था, आपने आपको पैसे मिले थे, आपने बेचा था, कहाँ बेचा था, उत्तर प्रदेश में बेचा था, कितने में बेचा था, दो लाख में, तो दो लाख छत्तीस हजार आप सीधे सीधे नहीं लिख पाओगे, पहले आपने दो लाख में बेचा, आपको ये पता है, और साथ में इसमें आपको आईजीएसटी, क्यों, क्योंकि बाहर हो रहा है, और आईजीएसटी कितने का हो जाएगा, एटीन परसेंट का, एटीन परसेंट दो लाख पे निकालोगे तो छत्तीस हजार आ जाएगा, वो भी आपको इधर मिल गया। ये दोनों ही आपके क्या हो गया, क्रेडिट हो गया। ठीक है, क्योंकि एक तो सेल्स है, विक्रय खाते से क्या हो गया, सेल्स है, तो इसमें ले जाएगा टू सेल्स अकाउंट, और साथ में ये आपका आउटपुट है। क्या है, आउटपुट। क्यों, क्योंकि किसी और ने आपसे खरीदा है तो उसने जो आपको पैसे दिए हैं वो आपके लिए नहीं है, टैक्स वाले पैसे वो आपको देने हैं, इसलिए वो आपके लिए आउटपुट है। अच्छा, तो ये छत्तीस हजार से हो गया, इन दोनों को मिला करके उसने जो पैसे दिए तो दो लाख छत्तीस हजार ये आपके बैंक में चले गए। ठीक, अगली एंट्री क्या हुई, देनदार खाता, ये किसके लिए था, चार लाख रुपए का आपने सामान खरीदा था। ठीक है, क्या किया था यहाँ पर, चार लाख रुपए का सामान बेचा था, सॉरी, तो ये उधार पर आपने बेच दिया, कोई बात नहीं, उधार पर भी बेच रहे हो तो उसमें टैक्स तो आप लोगे ही, टैक्स इंक्लूड कर लोगे, भले ही वो आपको बाद में मिले। तो चार लाख रुपए का बिहार में ही बेचा, तो इसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, और आपने बेचा है तो ये आउटपुट में जाएगा, किसमें जाएगा, आउटपुट। ठीक, तो ये बाह्य जो लिखा हुआ है, बाह्य का मतलब यहाँ पर था आउटपुट।
ऐसे ही यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ये बाय जो लिखा है, बाय मतलब समझ लो आप आउटपुट, तो क्या इसको बोल देंगे हम लोग टू आउटपुट सीजीएसटी अकाउंट, बस ये चीज हो गई, ठीक। ऐसे ये वाला जो एसजीएसटी है दोनों में सेम अमाउंट आएगा, क्योंकि नौ नौ परसेंट है तो नौ परसेंट जो इसका निकलेगा वो इसका निकलेगा। चार लाख है, नौ परसेंट के हिसाब से हो जाएगा छत्तीस हजार, तो छत्तीस हजार ये हो गया, छत्तीस हजार ये हो गया। और ये कुल मिलाकर के आपको मिला नहीं है, बैंक में नहीं लिया है, उधार है। अब ये यहाँ पर इन्होंने लिखा नहीं है कि उधार है, देखिए ऊपर वाले में माल बेचा है, यहाँ पर मान लिया कि बैंक में पैसे आ गए हैं, यहाँ पर माल बेचा है तो इसको मान लिया उधार पे बेचा गया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप मान लो जो भी है, ठीक। हम लोग अभी मेनली एसजीएसटी और आईजीएसटी पर फोकस कर रहे हैं। अगर यहाँ पर उधार पे बेचा होगा तो देनदार खाता आपका चार लाख से क्या हो गया, बढ़ गया, तो देनदार खाते में आपका जो कुल मिलाकर के विक्रय खाते में रुपए थे चार लाख आ गए, और उसके बाद से टोटल आपको जो पैसे मिलने हैं, जो मिले नहीं अभी, उसमें छत्तीस हजार और छत्तीस हजार तो सीजीएसटी और आईजीएसटी है, तो कुल मिलाकर के चार लाख बहत्तर हजार रुपए आपको मिलना है। और चार लाख रुपए का ये क्या था, ये आपका था जो आपने बेचना था सेल्स, ठीक। तो ये सेल्स अकाउंट भी आप कर दो, टू सेल्स अकाउंट। अच्छा आगे बात समझ में, अब क्या करेंगे, अब अगला बीमा प्रीमियम का है, सीधा सीधा इसमें भी आपको नौ परसेंट नौ परसेंट वहीं पर आप लगा दोगे, वहीं पर जो पे कर रहे हो, कितने का किया आपने, तीस हजार रुपए का, तो अब आप पे कर रहे हो तो आपके लिए एक्सपेंस है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये डेबिट होगा। और डेबिट होगा तो क्या कैसे लिखोगे आप, इसको ऐसे लिख दोगे, बस थोड़ा सा आगे शिफ्ट किया, सीजीएसटी अकाउंट, और यहाँ पे आ जाएगा डेबिट, और ऐसे एसजीएसटी अकाउंट डेबिट। और ये कौन सा सीजीएसटी है, इनपुट, क्योंकि आप पे कर रहे हो, ये भी आपका इनपुट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या करोगे, आपने टोटल अमाउंट कितना पे किया वो देखो, तीस हजार और सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ, तो कुल मिलाकर के पैंतीस हजार चार सौ, ठीक। अब ऐसे ही फर्नीचर खाता एक और बचाता है, ये पचास हजार का आपने खरीदा था, ये भी एकदम नौ परसेंट के हिसाब से सीधा सीधा डेबिट कर दिया। यहाँ पर देखिए नाम नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे नाम या डेबिट लिख देना चाहिए। तो यहाँ पर आप ये दोनों इसमें गलती है आपके एग्जाम्पल में जो दे रखा है, हम लोगों ने इसको ठीक कर दिया। पैंतालीस सौ पैंतालीस सौ से तो कुल मिलाकर के उनसठ हजार रुपये हो गए। उनसठ हजार रुपये आपने बैंक खाते से यहाँ भी पे कर दिया, और पहले भी आपने जो बीमा प्रीमियम खाता था उसमें कुल मिलाकर के पे कर दिया। अब समझ लो हमारी सारी एंट्रीज जो थी वो हो गई, पाँच थी, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी हो गई। इसमें से दो जगह पर हमने आउटपुट आउटपुट वाला देखा था, बाकी तीनों जगह पर इनपुट देखा है। पहले में भी इनपुट था और चौथे में भी इनपुट था और पांचवें में भी इनपुट था। अब क्या करते हैं, अब हम लोग करते हैं कुछ एडजस्टमेंट्स, और एडजस्टमेंट्स नहीं है ये, ये एक्चुअल कैलकुलेशंस है कि हमने कितना टैक्स पे किया, हमें कितना पे करना है। अब आराम से देख लेना, देखो ये सारी चीज हम लोगों ने देख ली है, इसमें बस एक ही जो गलती थी अभी तक वो यही था कि यहाँ पर डेबिट डेबिट लिखा होना चाहिए था, वो नहीं लिखा हुआ था, डेबिट डेबिट हम लोगों ने लिख दिया, ठीक। अच्छा अब ये समझ लो यार कि कुल मिलाकर के हमने अभी तक कितना क्या क्या चीजें पे की हैं, कितना हमें पे करना था। तो आईजीएसटी में आप ऑलरेडी कितना तिरसठ हजार रुपए पे कर चुके हो, ठीक। तो अब ऐसा करते हैं, हम लोग एक टेबल बनाते हैं, यहीं पर छोटी से बना लेते हैं, इसी को मैं बड़ा करके बता देता हूँ। ये है आपका सीजीएसटी, ये है आपका एसजीएसटी और ये है आपका आईजीएसटी, ठीक। यहाँ पे लिख देता हूँ इंपोर्ट, और उसके ऊपर लिख देता हूँ आउटपुट। ठीक, आउटपुट क्या है आपका, इनपुट सी एस जी एस टी कितना है, तिरसठ हजार रुपए। ये वो पैसा जो आप ऑलरेडी पे कर चुके हो। अच्छा, दूसरे वाले में क्या था, यहाँ पर बाह्य था, आउटपुट था, कितना आईजीएसटी, आईजीएसटी आप कितना दे रहे थे बाहर वाले में, छत्तीस हजार रुपए का। तो यहाँ पर आपका आउटपुट कितने का हो गया, छत्तीस हजार रुपए का। अच्छा, आगे की बात की, यहाँ पर क्या हो गया है, बाह्य सीजीएसटी कितना है, ये आपको आउटपुट वाला है, तो कितना है सीजीएसटी दोनों का, छत्तीस हजार और छत्तीस हजार। अच्छा, इसको भी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आउटपुट सीजीएसटी और ये दोनों हो गए छत्तीस हजार, छत्तीस हजार। ठीक, इनपुट क्या हुआ, अभी कुछ इनपुट है आंतरिक, यानी कि इनपुट हो गया, कितना कितना हो गया, सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ है, तो आपने यहाँ पर भी लिख दिया twenty seven hundred, twenty seven hundred. और उसके बाद से क्या आ गया, फिर आपका आंतरिक सीजीएसटी और आंतरिक एसजीएसटी है पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ, इसको भी आप लिख दीजिए चार हजार पाँच सौ, चार हजार पाँच सौ। अच्छा, और कुछ बचा, फर्नीचर खाता हो गया आपका चार हजार पाँच सौ, फिर बाह्य सीजीएसटी। अच्छा, बस ये पांच हो गए थे। इसके बाद भी एंट्रीज होंगी, लेकिन वो क्या होंगी, वो आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी को एडजस्ट करने वाली होंगी। तो इसमें आपको समझ में क्या आ रहा है, आप ये देखो सबसे पहले कि आपको आईजीएसटी में, अभी इसको बहुत अच्छे से समझना, ये बहुत ही आसान है, लेकिन इसमें बच्चे गड़बड़ करते हैं। तिरसठ हजार रुपये आप ऑलरेडी पे कर चुके हो, आपको देना कितना था, छत्तीस हजार। इसका मतलब आपके पास सत्ताईस हजार रुपए का एडवांस बचा। कितने का बचा, सत्ताईस हजार का। अब आप करोगे क्या, ये सत्ताईस हजार का ऐसा नहीं कि आईजीएसटी में आपके पास एडवांस है, बाकी जगह पर आप पैसे दे रहे हो। तो अगर यहाँ पर एडिशनल पैसा आ जाता है तो उसको आप आईजीएसटी के तुरंत बाद सीजीएसटी के साथ एडजस्ट करते हो। सीजीएसटी में क्या स्थिति है, आपको देना छत्तीस हजार है, आप कितना दे चुके हो ऑलरेडी, सत्ताईस सौ और पैंतालीस सौ को जोड़ोगे तो हो जाएगा सात हजार दो सौ, बहत्तर सौ हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि बहत्तर सौ आप पे कर चुके हो, देना था आपको छत्तीस हजार। ठीक, तो ये इसमें से आप घटा दोगे तो कितना बचेगा, देखो जीरो जीरो और आठ और पैंतीस में से सात जाएगा तो हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस हजार आठ सौ देना था, लेकिन इसमें से आप सत्ताईस हजार रुपए और एडजस्ट कर सकते हो। आपको बात समझ में आई? ये सत्ताईस हजार वो रुपए हैं जो आप ऑलरेडी दे चुके हो आईजीएसटी के नाम पर, लेकिन आपको देना छत्तीस हजार था, आप दे तिरसठ रहे थे, तो आपको सत्ताईस हजार रुपए का टैक्स क्रेडिट मिला, जिसको आप एडजस्ट कर दोगे किसमें, सीजीएसटी में। और यहाँ पर आप देख लो अट्ठाईस हजार आठ सौ देना है और सत्ताईस हजार रुपए ही बचा है, तो आप इसको भी एडजस्ट कर दोगे तो अठारह सौ रुपए आपको देना पड़ेगा क्या, सीजीएसटी। ये क्या देना पड़ेगा, सीजीएसटी। और इसी तरह से जो एसजीएसटी वाला सीन है उसमें आपको कितना देना पड़ेगा, उसमें से सिर्फ बहत्तर सौ कम हो रहा है तो उसमें आपको अट्ठाईस हजार आठ सौ देना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक बात समझना, अगर यहाँ पर आपको सत्ताईस हजार की जगह मान लीजिए अट्ठाईस हजार आठ सौ से ज्यादा पैसे होते हैं जो आपके पास टैक्स क्रेडिट होता, तो आप पूरा का पूरा सीजीएसटी को भी एडजस्ट कर लेते, सीजीएसटी बिल्कुल भी नहीं देते उस केस में, जो भी बचता उससे फिर आप एसजीएसटी को एडजस्ट करते हैं। आई बात समझ में? लेकिन यहाँ पर हम लोग का बचा नहीं, तो हम लोग कुल मिलाकर के सिर्फ और सिर्फ आईजीएसटी को हम लोगों ने पूरा पूरा एडजस्ट कर लिया, तो ये नील हो गया। सीजीएसटी आपका अठारह सौ अभी भी बाकी है और एसजीएसटी कितना बाकी है, ये आपका अट्ठाईस हजार आठ सौ बाकी है। अब एंट्रीज पर ध्यान देना, अब समझना, अब हम क्या करेंगे, हम ये बताएँगे कि भाई हमें छत्तीस हजार देना था, जिसमें से हम लोग क्या कर रहे हैं सत्ताईस सौ और पैंतालीस सौ दे चुके हैं और साथ में सत्ताईस हजार भी दे चुके हैं। तो हम कितना दे चुके हैं, हम बोलेंगे हम कितना दे चुके हैं, सत्ताईस सौ प्लस पैंतालीस सौ प्लस ये कितना था सत्ताईस हजार, इन सबको जब आप मिला दोगे तो कितना हो जाएगा, तब ये हो जाएगा चौंतीस हजार दो सौ। तो हम लोग बोलेंगे कि सीजीएसटी हमने कितने का दिया है, चौंतीस हजार दो सौ का दिया है। ऐसे ही हम लोग क्या बोलेंगे, एसजीएसटी हमने कितने का दिया है, सात हजार दो सौ का दिया है। और हम क्या बोलेंगे, आईजीएसटी हमने कितने का दिया है, छत्तीस हजार का दिया है। लेकिन अभी भी कुछ देना बाकी है, हाँ अभी भी देना बाकी है। और अभी भी जो देने वाला बाकी है तो वो क्या हो जाएगा, आउटपुट सीजीएसटी जो आपका बचा हुआ है वो कितना रह गया है, अठारह सौ रुपए, तो ये आ जाएगा। और साथ में ऐसे ही आउटपुट एसजीएसटी कितना बचा हुआ है, ये आ जाएगा आपको अट्ठाईस हजार आठ सौ, ठीक। और इसके बाद से जो हमारा वही कैश, इलेक्ट्रॉनिक कैश मानते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कैश क्या होता है, एक तरह का टैक्स क्रेडिट है। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कैश है इसका मतलब आपकी परिसंपत्ति एक तरह से बढ़ गई है, लेकिन अगर आप वापस जा रहे हैं तो उसको क्या करते हैं, हम लोग क्रेडिट कर देते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी को कर देंगे डेबिट, और जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक कैश अकाउंट है उसको हम क्या कर देंगे, क्रेडिट। तो ये चीज करनी बाकी है, बाकी सारी एंट्रीज हो जाएँगी। तो वापस आ जाते हैं, इसको मैं जूम आउट करूँगा तो थोड़ा छोटा छोटा दिखेगा। अब देखिए क्या हुआ हमारे पास, बाह्य सीजीएसटी में मैंने बताया था चौंतीस हजार दो सौ ही पे किया। ये कहां से निकल करके आया था, ये आया था सत्ताईस सौ प्लस पैंतालीस सौ प्लस जो आपका बच गया था सत्ताईस हजार रुपए आईजीएसटी वाला, उससे हमने एडजस्ट किया था। तो वहां से चौंतीस हजार दो सौ आया था कि हमने उल्टा करेंगे, ठीक। सात हजार दो सौ क्या हो गया, आंतरिक सीजीएसटी खाते से दोनों का मिला दिया था। कौन सा दोनों का, एक बीमा प्रीमियम पे किया था और एक फर्नीचर किया था, वहां पर जो आपने टैक्स पे किया था वो वाला आ गया। प्लस सत्ताईस हजार जो है ये एसजीएसटी खाते से नहीं है, ये है आपका आईजीएसटी खाते से। यहाँ पर एसजीएसटी नहीं होगा, आईजीएसटी होगा। क्यों? क्योंकि आईजीएसटी में एडिशनल बच गया था, तो यहाँ से आपने सत्ताईस सौ रुपये एडजस्ट कर दिया, तो ये आपका टोटल कुल मिलाकर के एडजस्ट हो गया। तो बाह्य सीजीएसटी का समायोजन हो गया, एडजस्टमेंट हो गया। लेकिन अभी भी अठारह सौ का सीजीएसटी बाकी है, याद रखिएगा, वो हम लोग लास्ट में करेंगे। अब सीजीएसटी के बाद से क्या करते हैं, एसजीएसटी देख लेते हैं। एसजीएसटी अट्ठाईस हजार आठ सौ का बाकी था, ये भी हम लोगों ने देखा था, तो सात हजार दो सौ का हमने पे कर दिया था। कहां से, आंतरिक एसजीएसटी खाते से। इतने का ही हमने आउटपुट दिखाया, इतने का ही हम लोगों ने इनपुट दिखा दिया। लेकिन अट्ठाईस हजार आठ सौ बचा हुआ है, तो बचा कितना कितना है, ये आपका बचा हुआ है अठारह सौ का और ये आपका बचा हुआ है अट्ठाईस हजार आठ सौ का। इसको हम लोग सबसे लास्ट में देख लेंगे, ठीक। अच्छा, और ये सारी चीजें कहां पर हम लोग नोट्स लगा करके लिख देते हैं, वो भी मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन अभी आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि कौन सी चीज कैसे कैसे बचेगी, वो इंपॉर्टेंट है। अब ये जो दोनों चीजें बची हैं उसके बाद हम लोग पहले आईजीएसटी को भी देख लेते हैं। तो आउटपुट आईजीएसटी कितने का था, छत्तीस हजार का था, और आपके पास तिरसठ हजार था, लेकिन उसमें से उतना ही तो पे करोगे जितना आपको चाहिए, तो छत्तीस हजार आपने पे कर दिया, इसका भी समायोजन हो गया, सब कुछ एडजस्ट हो गया। बचा क्या क्या है, सीजीएसटी बचा है कितने का, आउटपुट सीजीएसटी अठारह सौ रुपए का, तो उसको आपने डेबिट कर दिया, क्योंकि अब आप उसको पे कर रहे हो। तो इसको डेबिट करने का मतलब क्या हुआ, आउटपुट सीजीएसटी एक तरह का एक्सपेंस अकाउंट है, और एक्सपेंस बढ़ता है तो आप उसको डेबिट कर देते हो। तो यहाँ पर क्या हुआ, अठारह सौ रुपए आप पे कर रहे हो, आपका एक्सपेंस है, इसलिए आपने उसको डेबिट कर दिया अठारह सौ से। और अट्ठाईस हजार आठ।
सौ से एस जी एस टी बचा हुआ था, उसको भी हम लोगों ने क्या कर दिया, डेबिट कर दिया। तो बस पैसे कितने चले गए, इन दोनों को आप जोड़ दोगे कितना आ जाएगा, तीस हजार छह सौ। ये वो अकाउंट है, वो है जो इलेक्ट्रॉनिक रोकड़ खाता बही खाते से आपने अंतिम भुगतान किया। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इलेक्ट्रॉनिक कैश। एक तरह का टैक्स क्रेडिट होता है, उल्टा हो रहा है यहाँ पर आप पे कर रहे हो तो या क्या हो जाएगा, ये क्रेडिट हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कैश जो है वो अकाउंट आपका क्रेडिट हो गया। बस ये आपको ये तो समझिए क्या हो जाएगा इसमें, ये जो चार लास्ट की एंट्रीज आई है ना, एक तो यहाँ पर हम लोगों ने सीजीएसटी कितना पे किया उसको देख लिया, सारी एंट्रीज पांच थी, पांच तो हम लोगों ने सीधा सीधा जनरल में कर दिया था, उन पांचों में भी हम लोग इनपुट आईजीएसटी हो रहा है या, या आउटपुट हो रहा है इसको देखा था, और आईजीएसटी है या फिर एसजीएसटी और सीजीएसटी है, या तो आईजीएसटी होगा या एसजीएसटी और सीजीएसटी होगा, एक बात, या फिर इनपुट होगा और आउट, या तो फिर आउटपुट होगा, ये भी देख लिया। फिर हम लोगों ने पांचों एंट्रीज जब कर ली, फिर देखा कि हम सीजीएसटी को पूरा पूरा एक बार एडजस्ट कर लेते हैं, पूरा पूरा एसजीएसटी को एडजस्ट कर लेते हैं, पूरा पूरा आईजीएसटी को एडजस्ट कर लेते हैं, और जो भी बचा उसको सबसे लास्ट में पे कर देंगे। अगर आउटपुट ज्यादा है तो हमें पे करना पड़ेगा, और अगर इनपुट ज्यादा हो गया तो हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक कैश आ गया, वो हम टैक्स क्रेडिट की तरह यूज कर पाएंगे। तो ये जो बात की चार एंट्रीज थी, ये क्या था, सीजीएसटी को एडजस्ट करने वाला, ये वाली एंट्री है पूरी तरह से एसजीएसटी को एडजस्ट करने वाली, ये वाली जो एंट्री है वो आईजीएसटी को एडजस्ट करने वाली, और ये एंट्री है जो हमारे पास बचा कुचा रह गया था जिसको हम लोगों ने पे कर दिया। और इसके लिए कैलकुलेशंस कहां पर हुई थी, ये नोट्स लगा करके, कार्यकारिणी टिप्पणी मतलब नोट्स है जो आपने वर्क किया हुआ है, क्या क्या किया हुआ है देखिए। बाह्य दायित्व में सीजीएसटी हम लोगों ने भी ये किया था, छत्तीस हजार आपको देना था, एसजीएसटी भी छत्तीस हजार का देना था, और आईजीएसटी भी छत्तीस हजार का देना था। और घटाया क्या क्या, जो आप इनपुट दे चुके हो, इनपुट आपने सीजीएसटी का दिया था सात हजार दो सौ का, एसजीएसटी का भी दिया था सात हजार दो सौ का, लेकिन आईजीएसटी में आपने बहुत अच्छा इनपुट दे दिया था, बहुत ज्यादा, बहुत अच्छा का मतलब बहुत ज्यादा दे दिया था, टोटल था तिरसठ हजार का। अब तिरसठ हजार में आप छत्तीस हजार का आपको पे करना, तो आप इसमें से सिर्फ छत्तीस हजार ही घटाओगे, बच गया कितना, छत्तीस हजार आप दे चुके हो तो बचा आपका सत्ताईस हजार। और ये सत्ताईस हजार आप पहले एडजस्ट करोगे एसजीएसटी में या सीजीएसटी में, हमेशा सीजीएसटी में, और सीजीएसटी में एडजस्ट होने के बाद भी बच जाएगा तब एससीएसटी में जाएंगे। और हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर पूरा एडजस्ट करने के बाद भी अठारह सौ रुपए बच रहा है, यानी कि सीजीएसटी आपको पे करना पड़ेगा, और इसलिए जो एसजीएसटी है उसमें सिर्फ आपने इनपुट एसजीएसटी घटाया तो आपको अट्ठाईस हजार आठ सौ बच गया। तो ये हमारा पूरा इस तरह से क्वेश्चन हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में भी आ सकता है, क्योंकि अब सीजीएसटी इंप्लीमेंट होने के बाद से काफी ज्यादा रिलेवेंट इस तरह के ट्रांजेक्शन होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए, और इसको फिर से प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपको जब देख रहा होता है ना सामने कोई टीचर बता रहे हैं, आप, आप ऑलरेडी एग्जाम्पल दिख रहा है तो आप बड़ी आसानी से कर लेते हो, लेकिन खुद से करोगे तो आपको समझ में आएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, बाकी लोगों के साथ शेयर करिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए। मिलते हैं।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।
ApniClass का उद्देश्य आप सभी के लिए आप ही की भाषा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना है। कक्षा 12 तक के सभी प्रमुख विषयों पर हम वीडियोस बना रहे हैं और कुछ विषयों पर वीडियोस आपके अपने चैनल ApniClass की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अपलोड भी हो चुके हैं। ज्ञान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना बहुमूल्य योगदान जरूर दें। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।